हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने garden में व्यस्त होंगे। तो फ्रेंड्स, हम garden में कुछ ना कुछ तो बनाते ही रहते हैं। तो मैंने बनाया है फिश प्लांटर और ये मैंने किस चीज़ से बनाया है और किस तरीके से बनाया है वो सब मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो बिसलेरी की बोतल है फ्रेंड्स, ये काफ़ी नाजुक सी होती हैं और ये भी जो है अधिकतर पानी में आ ही जाती हैं। तो इनका हम क्या करते हैं, प्लांटर बना लेते हैं। और प्लांटर बनाना है तो थोड़ा सा अलग सा बना ले तो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इसको मैं बना रही हूँ आज फिश प्लांटर। किस तरीके से बनाऊँगी फ्रेंड्स, वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं है, छोटी सी वीडियो है, आप देखेंगे तो आप भी एक सुंदर से प्लांटर बना करके तैयार कर सकते हैं। और रखे हुए भी काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं। बनने से पहले तो मुझे भी ये लग रहा था कि कैसे बनेंगे, ये कैसी बोतल है, लेकिन बनाने के बाद बड़ा आसान सा लगा बनाना। तो इस तरीके से देखिए बोतल के करने हैं हमें तीन पीस और ये जो पीछे का पीस है इस तरीके से हमें इसे मोड़ लेना है और थोड़ी सी इसकी गोलाई को इस तरीके से काट लेना है ताकि हम उसको उस बोतल के जो बीच नीचे वाला हिस्सा है उसके ऊपर हम इसको इस तरीके से लगाएँगे ताकि इसकी सेटिंग अच्छे से हो जाए। तो गोलाई में आप इसे थोड़ा सा काट लेंगे, ऐसे ही आगे वाले हिस्से को भी हमें थोड़ा थोड़ा सा काट लेना है। तो इस तरीके से हमें काट करके इसकी सेटिंग कर लेनी है अच्छे तरीके से। देखिए ऐसे जब इसको हम ग्लूगन से लगाएंगे तो ये आराम से लग जाएगा। और जो आगे का इसका ये बोतल का ढक्कन वाला हिस्सा है तो इसको भी हम काट लेंगे इस तरीके से। तो देखिए, और इस बोतल के नीचे के हिस्से में मैंने होल बना लिए हैं ताकि प्लांट लगाएं। तो अगर इसको हैंग करना चाहेंगे तो दो होल मैंने ऐसे भी बना दिए हैं। तो देखिए इसको ग्लूगन लगा करके इस तरीके से हम इसको यहाँ पर चिपका देंगे। तो ये बनाऊंगी पीछे का पूंछ का हिस्सा। थोड़ी सी देर लगा के रखना है ताकि सूख जाए अच्छे से। और इसके बाद ये दूसरे वाले हिस्से को भी हम इस तरीके से आराम से इसके ऊपर लगा देंगे। तो बहुत ही आसान है फ्रेंड्स इसको बनाना और बनने के बाद ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगी। मैंने तो बना करके लगा के रखी भी है, दो कप जोड़ा बनाया। तो इस तरीके से आप छोटे-छोटे से प्लांटर बना करके अपने बगीचे में लगा लेते हैं तो काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। और वैसे तो मार्केट से हम ख़रीद के लाते हैं तो काफ़ी हमें ये महंगे मिलते हैं। और ये देखिए ये फ्री में ही हमारे तैयार हो जाते हैं। आपकी मान लिया आप इस पर कलर नहीं भी करना चाहते, ऐसे भी रख सकते हैं, तब भी ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेंगे और कलर कर लेंगे तो और ज़्यादा अच्छे लगेंगे। तो मैंने इनके ऊपर कलर भी किया है फ्रेंड थोड़ा सा। देखिए पीछे से इसको मैंने इस तरीके से काट लिया है, जिस तरीके से इसकी ये देखिए दो पंख हो गए।
तो ये देखिए बन के इस तरीके से ये तैयार हो गए हैं। देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। अगर आप इनको ऐसे भी रखना चाहें तो ऐसे भी रख सकते हैं, लेकिन इतना दिखाई से नहीं दे रहे, पानी से कलर के हो गए हैं। और इनके ऊपर अगर हम कलर कर लेंगे तो फ्रेंड ज़्यादा अच्छे लगेंगे। तो ये मैंने दो का जोड़ा बना के तैयार किया है। तो, तो मैं इनके ऊपर करती हूँ कलर। ये है एक्रेलिक कलर फ्रेंड्स, और एक्रेलिक कलर इसके ऊपर कर लूँगी क्योंकि ये जल्दी से सूख भी जाता है और ज़्यादा कलर इसके ऊपर लगेगा भी नहीं, थोड़ा सा कलर लगेगा। तो इस तरीके से इन बोतल के ऊपर लाइन तो बनी हुई आती ही है, लाइन खींचने की हमें ज़रूरत भी नहीं है, तो उसी के अकॉर्डिंग हम इसके ऊपर कलर कर लेंगे। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है। और ये वाला भी देखिए, इसके ऊपर मैंने एक ही कलर किया तो ये भी अच्छा लग रहा है, लेकिन दोनों को बिल्कुल एक जैसा ही बनाऊँगी। तो इसके ऊपर भी मैं रेड कलर कर लेती हूँ बीच बीच में। तो दो प्लांटर मेरे बन के तैयार हो जाएँगे नए, अच्छे लग रहे हैं देख के बनाने के बाद में। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप भी छोटे छोटे से प्लांटर बना करके अपने garden में लगा सकते हैं और वो देखने में काफ़ी सुंदर भी लगते हैं और वेस्ट चीज़ों का हम अपने बगीचे के लिए यूज भी कर लेते हैं। अब ये बोतल ऐसी पड़ी रहती तो इनको हम बाहर ही फेंक देते या कबाड़ी वाले को देते, लेकिन इसका मैंने प्लांटर बना लिया है। तो फ्रेंड्स एक तो हमारे पास दो प्लांट तैयार हो जाएँगे, दूसरी बात ये देखने में भी काफ़ी सुंदर लगेंगे। तो इस तरीके से हम जो है प्लांट लगा करके हरियाली बढ़ा सकते हैं और अपने पर्यावरण को भी बचा सकते हैं। तो देखिए कितने खूबसूरत से ये बनने के बाद तैयार हो गए। तो ये देखिए मैंने इसकी आइज़ भी बना दी है ब्लैक कलर से। तो ये कई तरीके से आप बना सकते हैं अलग अलग तरीके से। तो दो को मैंने इस तरीके से बनाया और भी जो मैं बनाऊंगी तो मैं उसकी वीडियो भी आपके साथ शेयर करूंगी। तो देखिए कितने सुंदर से प्लांटर बन के ये तैयार हो गए हैं और इस पर अभी मैं ब्लैक कलर से आउटलाइन और कर दूंगी फ्रेंड्स। कलर करने के बाद ये पूरा दिखाई दे रहे हैं अच्छे से, तो इसीलिए मैंने इनके ऊपर कलर कर दिया था। और बीच में हम यहाँ पर मिट्टी डाल के प्लांट भी लगाएंगे। तो देखिए मैंने इनको यहाँ पर रखा हुआ है टायर के ऊपर। अगर आप इनको हैंग करना चाहें तो हैंग भी कर सकते हैं और अगर इस तरीके से कहीं पे रखना भी चाहें तो रख भी सकते हैं। तो ये देखिए प्लांटर बन के इस तरीके से हमारे तैयार हो गए हैं और इसके अंदर हम लगा लेंगे प्लांट। तो ये देखिए प्लांट लेके आई हूँ, अब ये स्नेक प्लांट ले लिए हैं। स्नेक प्लांट तो हमारे पास बहुत सारे पहले से ही हैं, तो इन्हीं में से निकाल के आप छोटे छोटे से प्लांट इसके अंदर लगा सकते हैं। और ये कर ली मिट्टी तैयार, थोड़ी सी मिट्टी है, मिट्टी के अंदर थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट और थोड़ा सा कोकोपीट मिला लिया है ताकि मिट्टी इसकी हल्की रहे और जो है इसमें ज़्यादा वज़न ना हो। तो इसी तरीके से आप जो है मिट्टी तैयार कर सकते हैं और इसमें छोटे छोटे से प्लांट लगा सकते हैं।
छोटी जड़ वाले जो प्लांट होते हैं वो बहुत ही अच्छे से हमारे चल जाते हैं। तो देखिए कितना सुंदर सा ये प्लांटर बन के तैयार हो गया और इसके अंदर हमने प्लांट भी लगा दिए। तो इस तरीके से आप फिश प्लांटर बना सकते हैं फ्रेंड्स और बहुत ही ये सुंदर लगते हैं बनने के बाद। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स। फिर मिलती हूँ किसी नए आइडिया के साथ। देखते रहिए। तो देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं, मुझे तो काफ़ी सुंदर लगे बनने के बाद देखकर। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स, ओके बाय।